पंजाब के पूर्व डिप्टी सियम ओम प्रकाश सोनी को विजिलन्स ब्यूरो की तरफ से गिरफतार किये ज़ाने के बाद आज अदालत में पेश किया गया आपको बता दें कि पूर्वी डिप्टी सियम ओपी सोनी पर आय से अधिक खर्च के आरोप है पंजाब विजिलन्स ब्यूरो ने उन्हें बीते रविवार को गिरफतार किया था सोनी के खिलाफ इस मामले में लंबे समय से जाच चल रही थी चलिए आपको बताते हैं कि कौन है ओम प्रकाश सोनी ओपी सोनी कॉंग्रेस के बड़े नेता है और पांच बार के विधायक है वो अमरित सर सेंटरल विधान सभा सीट से चुनाव जीतते आए हैं चनी सरकार में ओम प्रकाश सोनी राजी के डिप्टी सियम थे वो अमरित सर के पहले मेयर भी रह चुके हैं सोनी अमरिंदर सरकार में भी कैबिनेट वंतरी रह चुके हैं तीन जुलाई 1957 को अमरित सर के भिलो वाल में जन में ओम प्रकाश सोनी पेशे से खुद को किसान बताते हैं और सैक्षडिक तौर पर वो अंडर ग्रेजुएट है विजलेंस ब्यूरो के एक आधिकारिक प्रवक्ता के मुताबिक ओपी सोनी के खिलाफ अमरित सर के विजलेंस ब्यूरो पुलिस स्टेशन में एक गुमनाम शिकायत लिखी गई थी उन पर धश्टचार निवारण अधिनियम की धारा 13-1-2 और 13-2 के अंतरगत केस दर्ज हुआ 10 अक्टूबर 2022 की जाज के आदेश के बाद ये FIR दर्ज की गई आपको बता दें कि अप्रेल 2016 से मार्च 2022 के बीच सोनी और उनके परिवार की आए 4 करोण 54 लाख रुपया की गई थी इस दौरान उनका कुल खर्ज 12 करोण से भी ज्यादा था जो कि उनकी आए से 176 फीज दीज ज्यादा था गरतलब है कि भारत भूशन आशू, साधू सिंग धर्मसोत और सुंदर अरोडा के बाद भ्रश्चचार के मामले में विजिलन्स बीरो की ओर से गिरफतार किये जाने वाले ओपी सोनी चोथे ऐसे पूरु मंत्री हैं जो कॉंग्रिस से जुड़े हुए हैं ओपी सोनी के अलावा आए से धिक संपत्ति के मामले में पंजाब के पूर्वसियम चरण जीस सिंग चन्नी के खिलाव भी विजिलन्स बीरो जाज कर रहा है आए है जोस्ट्वटीफोर